नमस्कार, मैं मोहम्मद आसिफ और आप देख रहे हैं S P N nine news. Congress की महासचिव priyanka gandhi, बीजेपी के सांसद स्मृति ईरानी, कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष rahul gandhi, इन तीनों के बीच एक अलग ही कंपटीशन चल रहा है। और कैसे, आइए हम आपको समझाते हैं। यूपी के पांचवें चरण का मतदान तो आज जारी है, लेकिन इससे पहले चुनाव प्रचार को लेकर अमेठी में जबरदस्त तरीके से हंगामा देखने को मिला। rahul gandhi स्मृति ईरानी पर हमला बोले, rahul gandhi केंद्र सरकार पर हमला बोले, तो स्मृति ईरानी दोनों भाई बहन पर जबरदस्त तरीके से हमला करते नजर आई। आतंकवाद तक मामला चला आया, दादी पर तो किसी ने किसी के पिता पर हमला कर दिया। उसको सफाई देते हुए, पलटवार करते हुए आज priyanka gandhi ने भी बड़ा सवाल खड़े किए हैं। सिलसिलेवार तरीके से समझते हैं हुआ क्या और उसके बाद जवाब क्या आया। स्मृति ईरानी ने साफ शब्दों में कहा कि जब अमेठी की जनता के सर पर मौत मंडरा रहा था तो हमने अमेठी की जनता की सेवा की, हमने उसके भले के लिए खड़े रहे, हमने उनके हक की लड़ाई की। उतना बोलना कांग्रेस के लिए भारी पड़ गया और कांग्रेस जो है हमला करने में चूक नहीं हुई। कांग्रेस इसके साथ साथ ये भी कही स्मृति ईरानी, ये rahul gandhi priyanka gandhi को अमेठी की तभी याद आती है जब चुनाव नजदीक आते हैं। ये लोग तभी अमेठी में आते हैं जब चुनाव नजदीक आते हैं। उसके बाद priyanka gandhi जमकर बरसी और हमला करना शुरू कर दिया। उन्होंने कहा कि आज बीजेपी वाले लोग ऐसे हैं जो हमारे दादियों का अपमान करते हैं। इतना ही नहीं, उन्होंने ये भी कहा कि आज बीजेपी वाले लोग ऐसे हैं जो हमारे पिताओं का अपमान करते हैं। हमारे दादियों को और पिता को जलील करने की क्या जरूरत है? क्या उनके पास मुद्दे नहीं है? अगर उनमें दम है, उन्होंने यूपी में काम किया है, तो मुद्दे पे बात करें, कामकाज पे बात करें। इन दोनों के कंपटीशन के बीच देखना होगा कि पांचवें चरण में बाजी कौन मारता है, पांचवें चरण में जीत किसका हुआ है, और यह भी देखना होगा कि बारह जिलों के इकसठ सीटों पर कौन बाजी मारकर ले गया। लोकसभा चुनाव में स्मृति ईरानी भारी पड़ी थी, विधानसभा चुनाव में क्या दोनों भाई भारी पड़ते हैं, ये एक बड़ा सवाल रहेगा। फिलहाल के लिए इतना ही, बाकी खबरों के लिए देखते रहें S P nine news. नमस्कार।